वीडियो लाइक जरूर कर लिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरण सिस्क्राइब कर लिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहें यूटूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज यह वाला फ पी जरूड़ कर लेठार को अचि railway को और फिर आगे के सशन में आज ऊनामी फड़ने वाले हैं तो चलिए वर थोड़ सांदार का पीछह से रहयं का लेते हैं पहला है कि कि इसम में ऊद्ग के लगवाट लगावले कर पेषी पर फिर आपका पीछली के बेल्त ह। बड़िक बहुत जयादा है डिखरा जयार होता है तक मतलं यह बहुत जादा क्यू फ्र्राइक्टर्स की मिटनटिक इन्थ कॉंचे सब्सक्राव में अदै बहुत जादा cognitive मिट उथ छे फॉल्स शो फ्रैक्टराउब लकारूंशो यह बहोंत से नहीं होता है यह रहां नहीं होता इसा मैंने बताए क्यान है प्सक्राइब मेधिया की हमालेया अर खेल अब् pac team बेल्ट घॉफ सबू on the इसको मिन हम अल्पाइन ही त्य दो है इंडिया का हिमालया थे व्ट के अंधर आता है फीजिए हो गया अफिका एंड गल्फ और एडन ड़ा अरभीन सी इसमें ब्रह पारता है इसमें प्लोका नहीं हो प्लोका थे वक्तुमा गुजोगे प्लोका अब नक्रशे का तो यह आपका एक कुईक रिव्यू सा हो गया पिछले सेशन का आज हम पढ़ेंगे सुनामी ठीक है सुनामी क्या होती है देखें अर्थकेक होता है कि जमीन में भुकम पाना और जो है चीजें हिलना बुलीडिंग्स का गड़ना ठीक है धरती का फटना पर सुनामी क्या होती अर्थकम समुनामी ठीक होती है । अस् प्रॉत है कि भुकम में पाना ठीक होता है कि बहुत उची मतलम तक इन बहुत सब्सक्राइब के साहिते हैं लहारे सुनामी मुदै कि अपने साथ बहा ले जाती है तो Tsunami is a Japanese word in which Su means stands for Harbour, Nami means for Waves, ठीक? Those fast-moving waves which affect ports and harbours are called Tsunami, तो बहुत इसके basic सा definition होगा है, ठीक है? फिर Tsunami are unusual waves which transfers parallel to the sleeve floor as large waves. It's wavelength and amplitude increases continuously towards the port. अब ये जैसे जैसे port या harbour या tut के पास आती है ना, इनकी waves की intensity उतनी ही बढ़ती चले जाती है, ठीक है? अब speed देखिए, लगबख 160 km प्रती घंटी की speed होती है, ठीक है? 160 km ठीक है? और इनकी highest speed, sometimes कभी 650 km परावर हो जाती है, सूचे किस speed से waves travel करती है, कितनी घातक होती है, तभी अपने साथ पूरी पूरी building और सब कुछ दूबा के लेके चली जाती है, ठीक है? अब आजाते हैं, थोड़ा सा और जानते हैं सुनामी के बारे में, अब क्या है, अब क्या है, 8.9 का जो magnitude का जो अर्थक्विक आएगा ना सुनामी में, मतलब समुन्द में, वो बहुत ही, बहुत ही एक्स्ट्रीम लेवल का सुनामी वेव्स ओकर करेगा, बतलब, उसकी जासे 8.9 magnitude का अगर अगर अविसली धर्ती पर आगया, तो भी बहुत समंदर में आया, जो रिचर स्केल पर 8.9 magnitude का अगर देखा गया, तो सुनामी वेवस उससे बहुत उची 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 उच्टे, बहुत अबाही होते है, ठीक है, 11 countries, a total of 11 countries, including Indonesia, Malaysia, Sri Lanka and India, were hit by these waves, ठीक है, यह तो number of countries हो गई, कि जो जो इस वेवस से एफेक्ट हुई थी, ठीक ह After that, the most powerful earthquake of all, on Japan, North East, 11 March 2011 को उखर हुआ, सुनामी वेवस ने बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन किया था, उनमें 9 रिचर स्केल का आया था, यह जो अपने 8.9 रिचर स्केल का पढ़ा है, यह है, जब यह ऐसा सुनामी आया था, तो से कौन कोन से एफेक्ट हुआ था, इंड माओ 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 जबाया था, तो वो 11 रिचर स्केल को ने जपान में बहुत जादा तबाही मचाई थी, ठीक है, अपिसेंटर वों 30 किलोमेटर और इस्ट ऑफ सेंड़े, अपिटल मियागी प्रोविस इन जपान, 373 किलोमेटर नौट इस ऑफ जपान, अपनी जादा सुनामी घातक होती है, ठीक है, यह आपकी कुछ बेसिक से देफिनिशन थी, आगे भी थोड़े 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 एक्जांपल से सुनामी के, ठीक है, तो I hope आपको आज का सेस्शन समझ में आया होगा, कुई भी डाउट हो तो प्लीज कॉमेंट सेक्शन म कॉमेंट करके जरूर बताएगा, अभी तक अगर आपने चैनल को लाइक श्यों सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज कीच और बेल बेटन को प्रेस करना ना बूलिए, ठीक यू सो मच पर वोचिंग,